हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Hot 40i phone में आप लोग power button end call problem को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Hot 40i phone है और इस फ़ोन में जो है आपको power button end call problem देखने को मिल रहा है, जब मान लीजिए आप लोग जो है किसी के साथ बात कर रहे हो कॉल पे और गलती से आपका जो power बटन है गाइस इस पर क्लिक हो गया है, क्लिक होते ही आपका जो कॉल है वो कट हो चुका है। तो कैसे आप लोग इस problem को सॉल्व करोगे गाइस, ताकि अगर गलती से भी power बटन पे क्लिक हो जाए तो आपका कॉल जो है वो कट ना हो। तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Power button end call problem को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है जिससे आप लोग कॉल करते हो। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ एक सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, तो इस सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एडवांस सेटिंग्स का, देख सकते हैं नीचे ये ऑप्शन है एडवांस सेटिंग्स का, एडवांस सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा power button end call का, तो यहाँ पर देख सकते हैं ये ऑन है। अगर ये ऑन होगा तो power बटन पे क्लिक करते ही आपका कॉल कट हो जाएगा। तो इस problem को सॉल्व करने के लिए आपको इस ऑप्शन को जो बंद करना होगा। बंद करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही ये जो ऑप्शन है वो बंद हो जाएगा और बंद होते ही आपका जो power button end call problem है वो सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको इसको यूज़ करना है तो आप लोग यहाँ पर से इसको ऑन भी कर सकते हो और या अगर यूज़ नहीं करना है तो इसको ऑफ भी कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Infinix Hot 40i phone में power button end call problem को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।